टीवी का चर्टिश शो भाबी जी घर पर है कि करदारों को फैंस बहुत पसंद करते हैं शो के जितारे शोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं आपको बतादे इस शो में मन मोहन तिवारी की मा यानी अम्मा जी का करदार निवाने वाली एक्टर्स शोमार अठोर को का काफी पसंद किया गया उनके डायलोग आज भी घर में बोले चाते हैं उनके डायलोग पर लोग हसी से लोट पोट हो जाते हैं लेकिन आपको पता है कि सबको हसाने वाली शोमा अंदर ही अंदर कितनी घुटती है जब लोगों ने उनके वरते बजन को लेकर मजाग उड़ था उनका अचानक इसी शो के लिए सोमा जी को इतना बजन बढ़ाना पड़ा एक ऐसी इंडस्ट्री में जहां एक्टर अपने आप को फिट रखने के लिए काफी जादा एक्सराइस और मेहनत करते हैं वहीं सोमा ने भी इस ग्लैमर इंडस्ट्री में काम पाने के लिए बज बजन बढ़ाया जी हाँ जिस इंडस्ट्री में लोग बजन घटाते हैं तो वहीं सोमा ने हद से जाद अपना बजन बढ़ा दिया सोमा ने काया मुझे बहुत से लोगों ने मेरी बॉड़ी के बारे में बहुत कुछ बोला लेकिन मैं किसी के कॉमेंट से निराश नहीं बहुत मोटी या बहुत पतली नहीं थी जब मैंने भूमी काओं के लिए ओडिशन देना शुरू किये और कास्टिंग एजेंटों के पास जाना शुरू किया तो मैं नॉर्मल थी ना बहुत पतली थी और नहीं बहुत मोटी थी लेकिन फिर भी लोग मुझे रोल नहीं दि कम से कम मुझे बड़े एक्टर की लिस्ट में गिना जाएगा उसके बाद मैंने बजन बढ़ाया और मुझे एक काम मिलना शुरू हो गया आपको बता दे फिलाल सोमा जी जी जा जी छत पर कोई है में नजर आ रही है सोमा ने आगे कहा कि अब सीरियल की कहानी उनी को ध्यान म मेरा खर तयार होती है उन्होंने कहा कि आप मैं कुछ भी नहीं सोचती क्योंकि लेखक मुझे अपने दिमाग में रखते हैं अब मेरा करेक्टर लिखते हैं एक व्यक्ति को यह सोचकर मजबूत और कॉन्फिडेंट होना चाहिए कि इस दुनिया में उसकी भी कोई ना कोई जरूर बनी है अपने वल्बूते पर वॉल्वूड जैसी चमकती इंडस्री में अपना नाम चमकाना कॉमेडियन भारती सिंग के लिए आसान नहीं था उन्होंने इतना स्ट्रगल किया कि आज सब वो दिखता है भारती आज टॉप पर तो पहुंच गई है लेकिन जब नी भारती ने पहले ही मां को सतर कर दिया था और पूरी प्लानिंग बना ली थी लेकिन फिर भी भारती सिंग के साथ कलत काम हुआ हम बताते हैं भारती सिंग के स्ट्रगल के दिनों का वो के साथ जब भारती की साह से तेज तेज चल नहीं थी भारती सिंग ने बताया कि उन्ह दोस्तों के साथ और मां के साथ और अडिशन के लिए गई थी भारती ने का कि मैंने उनको बोला कि अगर मैं 15 मिनट तक नीचे नहीं आई तो तुम लोग पुलिस को लेकर उपर आ जाना इससे पहले इज़त लुट जाए भारती सिंग इसके बाद उपर गई और डिरेक्टर का दर्वाजा कहताया भारती सिंग की सहां से तेज हो रही थी किस्से सामने आते हैं वह सब भाषाकी सिंग ळेखए उए थी और संज्ञे भाषाती ने बताया कि डाटिपर कमरे से भार निक कर पहना कर आया था इस पहारती कि ये तो पूरी तैयारी भारती ने सोचा सच में यहां ऐसे ही चोटे शहर की लड़कियों को बुलाया जाता है और जासा दिया जाता है फिल्मों का तेरे उनके साथ कालत काम किया जाता है इसके बाद भारती तो वहीं पर डर गई थी और हिम्मत हाने लगी थी लेकिन फिप भारती सिंग पूरी तया जिसके बाद उनके पास कोई कॉल तो नहीं आया इसके बाद दो तीन महीने बाद भारती को एक प्रोजेक्ट के लिए फोन आया जिन्नों ने भारती को बताया कि दा ग्रेट इंडियन लाफ्टर चैलेंज के लिए उनका नाम सेलेक्ट कर लिया गया है इस शो ने भारती की किसमती बदल दी भारती अपनी कॉमेडी से लोगों के दिलों पर छा गई थी मनीश पॉल के पोड़कास्ट में भारती सिंग ने अपनी करीबी और बड़े बचन पर भी खुला से किये भारती ने बताया था कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि लोग उनसे प्यार करेंगे या उनकी केर भी करेंगे क्यूंकि वो मोटी और अच्छी नहीं दिखती थी अपने फिटनेस को लेकर भारती ने काफी कुछ सहा है तो आप भी भारती सिंग को लेकर कॉमेंट ज़रू करें सबको हसाने वाली भारती सिंग इतने दर्द से भरी है कि शायद उनकी जंगय कोई और होता तो आज ये दुनिया भी नहीं देख पाता उन दर्द ने भारती को इतना मजबूत बना दिया कि वो कभी भी पीछे मुरने का सोच भी नहीं सकती लेकिन भारती सिंग अपने वो दिन कभी नहीं भूलती है जब उनकी माँ ही उनके लिए भगबान और पिता थे और हैं भी पहली बाद तो भारती सिंग को उनकी माँ जन देना ही नहीं चाहती थी लेकिन लाग कोशिशों के बाद भी भारती सिंग इस दुनिया में आकर रही उसके बाद दुख तो तब हुआ जब भारती सिंग के आते ही उनके पिता का निधन हो गया था जो यहां भारती सिंग महर्ज दो साल की थी वो अपने माता पिता का सई से चैरा भी नहीं देख पाई थी कि उनके पिता हमीशा के लिए चले गए लोगों ने भारती सिंग को इस बात पर भी ताने मारे कि उन्होंने तो अपने पिता को भी खा लिया भारती की माँने कभी हाने मानी वो भारती के साथ हमेशा लगी रही भारती सिंग का जन पंजाब के अमरसर में 3 जुलाई 1984 में हुआ था उन्होंने अपनी पढ़ाई भी वहीं से की थी भारती सिंग वैसे तो जब भी स्टेज पर आती हैं तो हर किसी को हसा देती है लेकिन जब भी उनकी मां उनके साथ होती है तो वो थोड़ी emotional हो जाती है भारती सिंग दो साल की थी और उनके पिता चले गए उसके बाद भारती सिंग बहुत अच्छी तरह से जानती है कि उनके लिए उनकी मां क्या है पिता के जाते ही भारती सिंग की माँ पर उनके बच्चों की जिम्मेदारी आ गई, भारती की माँ फैक्टी में काम करके घर का खर्ट चलाती थी, कभी कभी तो घर में ये आलम होता था कि एक वक्त की रोटी मिलना भी मुश्किल हो जाता था, एक चेर्ट शो के दौरान भार गई परिवार की आर्थिक सिर्टी के कानल, इनके माँ ने अवाड कराना चाहती थी, उनके घर में पैसों की इतनी तंगी थी, कि स्कूल की फीज जमा करना भी मूश्किल हो जा था, उन्होंने कहा कि मैंने कॉलज में स्पोर्स में दाखिला लिया था, ताकि मेरी फीज मा जाती थी और घर में मां के लिए फल जूस लेकर जाती थी उस समय दो वक्ती रोटी का गुजारा वी मुश्किल से हो जाता था ऐसे में घर में फल देखकर मां और सब लोग खुश हो जाते थी भारती आज जिसमों काम पर हैं वो उसके लिए कपिल शुर्मा को हमेशा धनेव कपिल और भारती एक दूसरे को उस समय से जानते हैं जब दोनों अपनी अपनी जिन्दगी में संगर्स कर रहे थे थीटर करने के दौरान उन दोनों की मुलाकात हुई थी वहीं से उनकी बॉंडिंग बनी जब भारती अम्रिस्टर में थीटर क्या करती थी उस समय कपिल शर् हो गई इस शो में हिस्सा लेने के बाद भारती ने जो कमाल दिखाया वह अज सब के सामने हैं भारती जब भी अपनी सफल्ता की बात करती हैं तो वह कप इस्षरमा का नाम ज़रूर लेती है थी भारती ने बदाया था कि उनका लाफ्टर चैलन्ज में चैन हुआ था तो आ मां ने किसी की बात नहीं सुरी को मां से बारती को एक बार तो जरुर मंबई लेकर जाओंगी क्या नहीं कि मेरी मंदी मुझे लेकर नहीं गई बारतियास जैली वीजन का बड़ा नाम बन चुकी हैं आज वो सफल भी हैं और शादी शुदा भी हैं उन्होंने हर्स लिंबाचिया से साल 2017 में शादी की थी कॉमेडियन शोदा का पर शर्मा में भारती ने कभी लल्ली बनकर लोगों को हसाया तो कभी बुगा बनकर सबका दिल जीत लिया भारती आज भारती सबसे बड़ी महि आने के साथ साथ कई शोस को होस्ट भी कर चुकी है इसी के साथ वो खत्रों के इखलारी जैसे शो का हिसा भी रह चुकी है